नमस्कार मेरे नौजवान साथियों, कैसे हैं आप सब? आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ और प्रसन्न होंगे तथा लगातार सीख रहे होंगे। मैं Prem, assistant professor, PSM PG college, geography department, Kannauj, आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel at the rate learn geography with Prem में। दोस्तों, मानव भूगोल के अंतर्गत जो हम भारतीय जनजातियों पर चर्चा कर रहे हैं, उसके अंतर्गत हमने दोस्तों पिछले वीडियो में आपसे बात की थी कि भारतीय जनजातियां क्या हैं, ये किन क्षेत्रों में रहती हैं, इसका हमने क्षेत्रीय वितरण देखा था, एससी कितने परसेंट हैं इंडिया में, एसटी कितने परसेंट हैं, इन सब चीज़ों के बारे में हमने आपसे चर्चा की थी दोस्तों। ठीक है, आज हम आपसे बात करेंगे भारतीय जनजातियों के अंतर्गत कुछ चुनी हुई जनजातियों के बारे में, जिसमें पहला नाम है, यानी कि पहली जो भारतीय जनजाति है उसका नाम है नागा, नागा जनजाति। ठीक है, तो चलिए हम बात करते हैं आपसे नागा जनजाति के बारे में कुछ बेसिक जानकारियों की। ठीक है दोस्तों, इस चित्र के माध्यम से कुछ नागा जनजाति के सदस्यों को दिखाया गया है, तो इन्हें भी आप देख सकते हैं। दोस्तों, इस जनजाति को जब आप ध्यान से देखेंगे तो इनका जो चेहरा है ये मंगोल प्रजाति के सदस्यों से मैच करता है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, या आप ऐसे भी याद कर सकते हैं कि जो इनका चेहरा मैच कर रहा है ये चाइना के लोगों से मैच कर रहा है, यानी कि मिल रहा है। ठीक है, और चाइना के लोग पता है आपको कि मंगोल प्रजाति से संबंधित हैं, तो जाहिर सी बात है कि जो नागा जनजाति के सदस्य हैं ये भी मंगोल प्रजाति से ही संबंधित हैं। ठीक है, तो चलिए इनकी आप वेशभूषा भी देख सकते हैं, इन्होंने क्या पहन रखा है, सिर पे टोपी लगा रखी है, ये सब चीज़ें आप देख सकते हैं। चलिए अब हम बात इसके बारे में बात करते हैं प्रमुखता से। दोस्तों, जो नागा है, नागा मुख्यतः पूर्वोत्तर भारत। दोस्तों, पूर्वोत्तर भारत का मतलब है सेवन सिस्टर्स के नाम से जाने वाले राज्य, जैसे आपका नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, मेघालय, ये सब राज्य आपके सेवन सिस्टर्स के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, तो पूर्वोत्तर भारत का जो पहाड़ी राज्य है जिसे हम नागालैंड कहते हैं, नागा जनजाति के लोग नागालैंड राज्य में निवास करते हैं। नागालैंड नागा बहुल क्षेत्र है और एक स्वतंत्र राज्य के रूप में नागालैंड की स्थापना जो हुई थी, नागालैंड नागालैंड की स्थापना नागाओं के विकास की पुष्टि करती है। ठीक है, यानी कि नागालैंड राज्य का जो नाम पड़ा हुआ है नागालैंड, वो नागा जनजातियों के कारण ही पड़ा हुआ है। नागा शब्द की उत्पत्ति के विषय में कुछ लोगों का विचार है कि अधिकांश नग्न रहने के कारण इन्हें नागा कहा जाता है। ठीक है, क्योंकि जो इन जनजातियों के सदस्य हैं वो ज़्यादातर नागा नग्न रहते हैं, इसलिए इन्हें नागा कहा जाता है। जबकि कुछ अन्य लोगों का मत है कि ये लोग नाग यानी कि सर्प की पूजा करते हैं, जिसके आधार पर इनका नाम पड़ा है नागा। ठीक है, क्योंकि आपको पता है कि सर्प को भी नाग ही कहा जाता है।
तीसरा मत ये कहता है कि प्राचीन काल में इनके पड़ोसी कछार निवासी हैं, निवासी इन्हें नागरा यानी बहादुर कहते थे। यानी कि जो कछार के निवासी थे इन्हें नागरा कहते थे, यानी नागरा का मतलब बहादुर होता है। संभवतः इसी आधार पर इन्हें आगे चल कर के नागा नाम दे दिया गया। ठीक है, अब हम बात कर लेते हैं इनके निवास क्षेत्र की कि ये रहते कहाँ हैं। तो अभी तो आपको बताया कि नागालैंड राज्य में ये रहते हैं। ठीक है, इसके अलावा भी देख लेते हैं। नागा लोग मूलतः नागालैंड के निवासी हैं, किंतु इस जनजाति के कुछ लोग अन्य समीपवर्ती राज्यों में भी पाए जाते हैं। ठीक है, आपको दोस्तों करना ये चाहिए कि एटलस खोल करके बैठना चाहिए और देखना चाहिए कि नागालैंड राज्य के समीपवर्ती यानी कि सीमाओं से लगने वाले राज्य कौन से हैं। ठीक है, अभी हम आगे देखेंगे। भारत के पूर्वोत्तर में, पूर्वोत्तर का मतलब समझ गए आप, सेवन सिस्टर्स स्टेट, पर्वत श्रेणियों की श्रृंखला है जिसमें एक, जिसमें से एक नागा पहाड़ी भी है। ठीक है, असम राज्य के पूर्व में स्थित नागालैंड का जो अधिकांश भाग है वो नागा पहाड़ियों से ही ढका हुआ है। यानी कि जो नागालैंड राज्य है वो नागा पहाड़ियों से ढका हुआ है। इसके अतिरिक्त ये मणिपुर, मिजोरम, असम प्रदेश के पहाड़ी पठारों में भी नागाओं के कुछ वर्ग निवास करते हैं। और जो बचे हुए हैं वह अरुणाचल प्रदेश यानी अरुणाचल के भौगोलिक दृष्टिकोण से नागाओं का निवास क्षेत्र नागालैंड एक विषम पर्वतीय क्षेत्र है जिसकी औसत ऊंचाई लगभग दो सौ, दो हज़ार मीटर है। नागा पहाड़ियाँ दक्षिण पश्चिम से, दक्षिण पश्चिम का मतलब दोस्तों ये आपकी दिशाएँ हैं, ये नॉर्थ है, ये ईस्ट है, ये साउथ है, ये वेस्ट है। ठीक है, तो दक्षिण पश्चिम का मतलब हुआ ये दक्षिण हो गया और पश्चिम का मतलब ये हो गया, यानी कि ये वाला क्षेत्र। ठीक है, ये साउथ वेस्ट हो गया आपका, यानी दक्षिण पश्चिम। तो जो नागा पहाड़ियाँ हैं वो दक्षिण पश्चिम से यानी कि इस तरह उत्तर पूर्व दिशा में फैली हुई हैं। ठीक है, फैली हुई हैं, जिनका ढाल पश्चिम की ओर की ओर है। ठीक है, इससे निकलने वाली छोटी छोटी नदियाँ उत्तर पश्चिम की ओर प्रवाहित होती हैं, होती हुई ब्रह्मपुत्र नदी में जाकर के मिल जाती हैं। ठीक है, इसका जो ब्रह्मपुत्र का जो उत्तर पूर्वी उत्तर पूर्व में है पटकोई पहाड़ियाँ हैं तथा दक्षिण में मणिपुर और अराकान पर्वत श्रेणियाँ पाई जाती हैं। लगभग संपूर्ण प्रदेश ऊंचा नीचा और वनों से आच्छादित है, यानी कि जंगल बहुत ज़्यादा है यहाँ पर। यहाँ की जलवायु उष्णार्द्र है। दोस्तों उष्णार्द्र का मतलब होता है कि यहाँ पर तापमान भी बहुत ज़्यादा होता है, टेम्परेचर भी उच्च होता है और यहाँ पर वर्षा भी बहुत ज़्यादा होती है, वही आपकी उष्णार्द्र जलवायु होती है।
यहाँ पर ग्रीष्म ऋतु में बंगाल की खाड़ी से, ग्रीष्म ऋतु यानी गर्मी के मौसम में बंगाल की खाड़ी से आने वाली दक्षिण पश्चिमी मानसूनी हवाओं से लगभग 250 सेंटीमीटर तक वर्षा हो जाती है। उच्च तापमान 20 से 30 डिग्री सेल्सियस रहता है और अधिक वर्षा के कारण यहाँ सघन मानसूनी वन पाए जाते हैं। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है कि वर्षा यहाँ 250 सेंटीमीटर, टेम्परेचर 20 से 30 डिग्री सेल्सियस पाया जाता है और जो वनस्पति है वो सघन मानसूनी प्रकार की है। वर्षा ऋतु में पहाड़ के निचले ढालों पर मच्छरों की अधिकता से मलेरिया आदि भयंकर बीमारियों का भय रहता है और ढाई हज़ार मीटर से ऊंचे भाग ऊंचे भागों में शीत ऋतु में सर्दी पड़ती है। ठीक है आ, दोस्तों, इस चित्र के माध्यम से आपको सेवन सिस्टर्स राज्यों को दिखाने की कोशिश की गई है। ये आपको पता है भारत है जिसमें 28 राज्य हैं और 8 आपके केंद्र शासित प्रदेश हैं। ठीक है, सेवन सिस्टर्स में आपका अरुणाचल प्रदेश, असम, मेघालय, नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम और त्रिपुरा आपके राज्य आते हैं। ठीक है, तो ये आपके पूर्वोत्तर राज्य हैं। तो जो नागालैंड है, नागालैंड ये है आपका, इसके समीपवर्ती राज्य कौन से हैं? अरुणाचल प्रदेश, असम, मणिपुर और मिजोरम। ठीक है, तो इन राज्यों में भी आपकी नागालैंड जनजाति, नागा नागा जनजाति पाई जाती है। ठीक है, और दोस्तों इस चित्र के माध्यम से आपको पहाड़ियों को दिखाने की कोशिश की गई है, इसे भी आप देख सकते हैं। ये तो म्यांमार राज्य देश है आपका। यहाँ पे है मणिपुर हिल्स, नागा हिल्स ये रही, मिकिर हिल्स अरुणाचल प्रदेश में है, ब्रह्मपुत्र नदी आपकी यहाँ पे आके बह रही है। ठीक है, ये मिजोरम है आपका, शिलोंग का प्लेटो यानी पठार है ये। ठीक है, तो आपकी जो नागालैंड जनजाति है वो इन क्षेत्रों में पाई जाती है, तो ये आपको याद रखना है। चलिए हम आगे बात करते हैं। तो जो इस क्षेत्र की पहाड़ियाँ हैं वो लगभग ढाई हज़ार मीटर तक की ऊंचाइयाँ पाई जाती हैं। नागा की अगर उपजातियों की अगर हम बात करें तो नागालैंड की पहाड़ियों में निवास करने वाली सभी जन समुदाय नागा कहलाते हैं, जिसके अंतर्गत लगभग तीस उपजातियां सम्मिलित हैं। ठीक है, यानी कि नागा एक बृहद जनजाति है, उसके अंतर्गत कई उपजातियां हैं। इस प्रकार नागा कई जनजातियों का सामूहिक नाम है। नागा की उपजातियों में अंगामी, सेमा, रंगमा, लोहथा, आओ, कोन्यक, फोम, चांग, कचा, काबुई, तेखुल आदि प्रमुख उपजातियां शामिल हैं इसके अंतर्गत। अगर हम इनके अर्थव्यवस्था की बात करें, यानी कि ये अपना जीवन यापन कैसे करते हैं, ठीक है, अपना और अपने परिवार का पेट कैसे भरते हैं, तो एग्रीकल्चर भी करते हैं, यानी कृषि भी करते हैं।
नागा लोगों का जो मुख्य व्यवसाय है वो स्थानांतरणशील कृषि है और आखेट करना है, यानी कि ये स्थानांतरणशील कृषि करते हैं और शिकार करते हैं प्रमुखता से। स्थानांतरणशील कृषि के बारे में आपको बताया है दोस्तों कि किसी भी क्षेत्र को, क्षेत्र में जो जंगल है या पेड़ पौधे हैं उन्हें काट करके जला दिया जाता है। फिर दो या चार साल तक यहाँ पे खेती की जाती है और इसके बाद इस स्थान को बदलकर दूसरे स्थान पर यही प्रक्रिया की जाती है। इसलिए इसे स्थानांतरणशील कृषि, झूमिंग कृषि, ठीक है, दहन और कर्तन कृषि आदि नामों से जाना जाता है, जो हमने पिछले वाले वीडियो में भी आपसे चर्चाएँ कर चुके हैं। ये लोग सामान्यतः दो प्रकार की खेती करते हैं। एक तो स्थायी खेतों वाली कृषि, जिसके अंतर्गत निचले भागों में बनाए गए खेतों में प्रतिवर्ष धान की खेती की जाती है, ठीक है, कहाँ पर? जो पहाड़ियों के निचले वाले भाग हैं, ठीक है। इसके बाद दूसरे प्रकार की कृषि है स्थानांतरणशील कृषि, इसे झूमिंग कृषि के नाम से भी जाना जाता है। इसमें खेत बदलते रहते हैं, जैसा भी आपको बताया कि एक स्थान पर जंगलों को काट कर यानी पेड़ पौधों को काट करके जला दिया जाता है, तीन चार साल तक वहाँ पे खेती की जाती है, इसके बाद उस स्थान को छेड़कर छोड़कर दूसरे स्थान पर चले जाते हैं और वहाँ पर भी यही प्रक्रिया करते हैं, ठीक है। पहाड़ियों तथा सघन वनों में इस प्रकार की कृषि प्रचलित है, यानी कि जो सघन कृषि है वो पहाड़ियों के निचले भागों में और जो स्थानांतरणशील कृषि है वो पहाड़ियों और सघन वनों में की जाती है। स्थानांतरणशील कृषि के अंतर्गत धान, कोटू, मडुआ आदि मोटे अनाज बो दिए जाते हैं। यह कृषि पद्धति अति प्राचीन और पिछड़ी हुई अवस्था में है। नागाओं के कुछ वर्ग विशेष रूप से अंगामी, यानी कि नागाओं की जो उपजातियां हैं उनके अंतर्गत जो अंगामी हैं वह सीढ़ीदार खेत बनाकर पहाड़ी ढालों पर खेती करने में कुशल हैं, ठीक है। जो मणिपुर की निचली घाटियों में रहने वाले कुछ नागा स्थायी कृषक भी हैं। इस प्रकार नागा लोगों की अर्थव्यवस्था मुख्यतः फसलों पर यानी कि कृषि पर आधारित है, किंतु कृषि उत्पादन जीवन यापन करने के लिए अपर्याप्त है। तो जब कृषि अपर्याप्त है तो इसके लिए वो क्या करेंगे, तो इसके लिए वो शिकार करते हैं, ठीक है। तो पर्याप्त वन वृक्षों तथा झाड़ियों के पाए जाने से यहाँ चारा सदैव उपलब्ध रहता है। अतः नागा लोग कृषि के साथ ही पशु चारण भी करते हैं, यानी कि पशुओं को भी पालते हैं। पशुओं से इन्हें मांस दूध प्राप्त करते हैं और साथ ही पशुओं का उपयोग खेती के कामों में भी ये लेते हैं, विशेष रूप से निचले भागों में पाए जाने वाले नागा लोग, ठीक है। इसके बाद ये अपना जीवन यापन करने के लिए शिकार भी करते हैं।
तो नागा कुशल शिकारी होते हैं। सर्वप्रचलित विधि के अनुसार कई लोग मिलकर जंगली पशुओं को जंगल से भगाते हुए नदियों की तलहटी में लाते हैं और उन्हें भाले से मार डालते हैं। शिकार के लिए ये लोग भाले, धनुष बाण और दाव नामक हथियार का प्रयोग करते हैं। दाव इनकी बहुउपयोगी हथियार है जो लोहे की मोटी हंसिया के समान होता है। यानी कि दाव जो है वो एक प्रकार का हथियार है, ठीक है, जिसका काम, जिससे वो लोग क्या करते हैं कि शिकार भी करते हैं, कृषि भी करते हैं, लकड़ियों को भी काटते हैं, इसलिए वह मल्टीपर्पज है, यानी बहुउपयोगी। इसके अलावा ये लोग तालाबों और नदियों आदि जलाशयों से कुछ नागा समूह मछलियों को भी पकड़ते हैं, जिसके लिए जाल, टोकरों आदि का प्रयोग करते हैं। इसके बाद ये अपना जीवन यात्रा यापन करने के लिए कुटीर उद्योग यानी कॉटेज इंडस्ट्री भी है, यानी कि छोटे-छोटे उद्योग। कुछ वर्ग छोटे करघों पर मोटे कपड़े बुनने का कार्य करते हैं। कपास उगाने, सूत काटने और कपड़ा बुनने का कार्य अलग-अलग उपजातियों के लोग करते हैं। मिट्टी के बर्तन अलग वर्ग के लोग बनाते हैं, यानी कि ये कपड़ा भी बनाते हैं और मिट्टी के बर्तन भी बनाते हैं। इसके अलावा जो लोहार होता है यानी कि ब्लैक स्मिथ जो होता है का स्थान विशेष महत्वपूर्ण माना जाता है, जो प्रायः सभी गांव में पाया जाता है। यानी कि इनके नागा लोगों में लोहार बहुत महत्वपूर्ण व्यक्ति होता है। कृषि, आखेट और युद्ध के लिए विविध प्रकार के औजार लोहार ही बनाता है, इसलिए ये महत्वपूर्ण होता है। इसके बाद दोस्तों भोजन है कि भोजन वो किस प्रकार के करते हैं, तो आपको पता है कि वो लोग कृषि भी करते हैं और पशुपालन भी करते हैं और शिकार भी करते हैं, तो यानी कि वो सर्वभक्षी होते हैं, सब कुछ खाते हैं वो, ठीक है। तो नागा लोगों का जो सर्वप्रमुख भोज्य पदार्थ है वो चावल है, ठीक है। इसके साथ ही ये लोग दालें, मांस, मछली, कंदमूल फल, साग सब्जी भी खाते हैं। मांस भी इनका प्रिय भोजन है, जिसे ये लोग जंगली जानवरों का शिकार करके प्राप्त करते हैं, ठीक है। सुअर, मुर्गी, बकरी, सांप, मेढक आदि के मांस भी खाते हैं, यानी कि ये लोग सुअर, मुर्गी, बकरी, मांस, सॉरी सांप और मेढक सब कुछ खाते हैं। इसके अलावा दोस्तों ये लोग चावल से बनाई गई जो शराब होती है उसका उपयोग प्रायः सभी नागा करते हैं और बनाई गई शराब का उपयोग वो कोई जब उत्सव होता है तब करते हैं, ठीक है। इसके बाद ये देख लेते हैं कि वस्त्र एवं आभूषण क्या हैं इनके। दोस्तों अभी हमने ऊपर एक इमेज देखी थी जिसमें नागा सदस्यों को दिखाया गया था, तो उसमें आप देख रहे होंगे, देख रहे थे कि क्या-क्या उन्होंने पहन रखा था, तो वही उनके वस्त्र और आभूषण होते हैं।
तो नागा लोग अधिकांशतः सूती वस्त्र ही पहनते हैं, क्योंकि आपको पता है कि कुटीर उद्योगों में वो सबसे ज़्यादा कपड़े ही बुनते हैं, तो सूती वस्त्र पहनते हैं, किंतु जाड़े में ऊनी वस्त्र भी पहनते हैं। सामान्यतः ये लोग कम वस्त्र धारण करते हैं। इनके कुछ समूह केवल कमर में ही चमड़े की लंगोट पहनते हैं अथवा नंगे रहते हैं। ठीक है। जो नागा साधु होता है, जैसे हमारे यहाँ साधु और सन्यासी होते हैं, वैसे नागाओं में भी साधु सन्यासी होते हैं जो कि पूर्णतः वस्त्र विहीन रहते हैं, यानी कपड़े नहीं पहनते हैं। पुरुष अधिकांशतः केवल कमर के नीचे वस्त्र पहनते हैं, किंतु स्त्रियां सामान्यतः घाघरा और चोली जैसे वस्त्र भी धारण करती हैं। कुछ नागाओं में सिर पर सींग और पक्षियों के पंख बांधने का भी प्रचलन है, जैसा कि ऊपर आपको एक चित्र में दिखाया गया है कि उन्होंने सींग और पक्षियों के पंख बांध रखे हैं। कुछ नागा शरीर पर शेर, चीता, धनुष, बाण आदि विचित्र चित्र भी गुदवाते हैं। ठीक है, तो यानी कि यानी कि आ, इनके यहाँ शरीर पर गुदवाने का भी प्रचलन है। इसके बाद है इनका सामाजिक संगठन। सामाजिक संगठन यानी सोशल ऑर्गेनाइजेशन कैसा है इनका। अधिकांश नागा जातियों में सम्मिलित जो परिवार हैं वो प्रथा पाई जाती है, यानी कि ये लोग मिलकर रहते हैं, सम्मिलित परिवार प्रथा पाई जाती है। और पुरुषों और स्त्रियों के कार्य बटे हुए होते हैं। पशुओं का जो आखेट है वो केवल पुरुष करते हैं, यानी कि शिकार करने का काम पुरुषों का है, लेकिन कृषि कार्यों में खेत पर स्त्रियां भी पुरुषों के साथ काम करती हैं। शिकार केवल पुरुष करते हैं, लेकिन जब कृषि की बात आती है तो स्त्रियां भी उसमें बढ़ चढ़ कर हिस्सा लेती हैं। कपड़े बुनने और सिलने का काम सामान्यतः स्त्रियां ही करती हैं। भोजन पकाने की जिम्मेदारी भी स्त्रियों की होती है, यानी स्त्रियां खेतों में भी काम करती हैं, कपड़े भी बुनती हैं और भोजन भी बनाती हैं। और लोगों का काम क्या है, यानी पुरुषों का शिकार करना। एक गांव में एक मुखिया होता है जो प्रायः वंशानुगत होता है। वंशानुगत का मतलब भी दोस्तों ये है कि जैसे किसी का पिताजी मुखिया है तो उसका बेटा ही मुखिया बनेगा, बेटा का बेटा मुखिया बनेगा, तो ये वंशानुगत होता है। किंतु उसका बहादुर होना अनिवार्य माना जाता है। ठीक है, उसे सभी प्रकार के सामूहिक निर्णय लेने का अधिकार होता है और वह वही पारिवारिक या सामाजिक विवादों का निपटारा भी करता है, यानी कि यह मुखिया होता है तो सारे विवादों को निपटाता यही है। नागा लोग जाति हित सर्वोपरि मानते हैं, यानी कि जो नागा लोग हैं वह अपनी जाति का हित सर्वोपरि मानते हैं और जाति हित के सामने व्यक्तिगत हित पर ध्यान नहीं देते हैं। ठीक है, जब कभी सामूहिक श्रम की आवश्यकता पड़ती है तो कई गांव के लोग परस्पर संगठित हो जाते हैं। ठीक है, मान लीजिए ऐसा कोई काम है जिसे एक व्यक्ति नहीं कर सकता या एक गांव के लोग नहीं कर सकते, तो कई आसपास के गांव के लोग उसको सम्मिलित होकर के उस काम को मिलजुल करके करते हैं। इसलिए इनका जाति हित प्रमुख है, ना कि व्यक्तिगत हित।
ग्रामीण सड़कों के निर्माण, नालियों को बनाने, शयनगार शयनागार के निर्माण आदि में इस तरह की आवश्यकता इन्हें पड़ती है। ठीक है। प्रत्येक नागा जो ग्राम है, यानी कि जो नागा गांव है, नागा ग्राम में एक विशाल शयनागार यानी स्लीपिंग हॉल होता है, यानी जहाँ पर लोग जा कर के सोते हैं, तो ऐसा स्लीपिंग हॉल होता है जहाँ रात्रि में गांव के सभी अविवाहित युवक विश्राम करते हैं। ठीक है, तो नागा लोगों के पास एक विशाल शयनागार होता है और उसमें जो गांव के सभी अविवाहित हैं वो विश्राम करते हैं। इसके अलावा जो अविवाहित होते हैं और शयनागारों में विश्राम करते हैं उन्हें मोरंग कहते हैं। इस शयनागार में युवतियों का प्रवेश निषिद्ध है, यानी कि लड़कियां नहीं जा सकती। यह नागाओं की सांस्कृतिक गतिविधियों का केंद्र होता है, जहां नागा युवकों को उनके जीवन कर्तव्यों के बारे में शिक्षा और प्रशिक्षण की व्यवस्था की जाती है। यानी कि शयनागार एक प्रकार के स्कूल का काम करता है नागा लोगों के लिए। यहाँ वरिष्ठ व्यक्ति युवकों को अपने पूर्वजों के द्वारा किए गए महाकार्यों से अवगत कराते हैं और अपनी परंपराओं की रक्षा के लिए तैयार रहते हैं। आक्रमण आदि से संबंधित योजनाएं इन्हीं शयनागारों में ही तय की जाती हैं। यानी नागाओं के लिए शयनागार काफ़ी प्रमुख होता है। ठीक है, इसके बाद है दोस्तों विवाह प्रथाएं, यानी मैरिज सिस्टम कैसा है इनका, यहाँ पे इनके शादी विवाह कैसे होते हैं। नागाओं में विवाह की दो प्रथाएं प्रचलित हैं जो यहाँ की भौतिक तथा सामाजिक पर्यावरण से प्रभावित हैं। पहले में देखते हैं तो पहले का विवाह उत्सव सहित होता है, यानी कि जो पहले प्रकार का विवाह है वो उत्सव सहित होता है। इसमें वर पक्ष लड़की ढूंढता है और शुभ तिथि का विचार करके लड़का लड़की का विवाह कर दिया जाता है। जैसे हमारे यहाँ होता है हिंदू धर्म में, सेम वैसे ही होता है। ठीक है, जो पहले प्रकार का होता है। वर पक्ष विवाह के उपलब्ध उपलक्ष्य में वधू पक्ष को उपहार या दहेज देता है। ठीक है दोस्तों, हमारे यहाँ हमारे समाज में कैसा है कि लड़की पक्ष जो होता है वो लड़के पक्ष को दहेज देता है, लेकिन नागाओं में ऐसा नहीं होता है। नागाओं में जो लड़का पक्ष होता है वो लड़की पक्ष को दहेज देता है। संभ्रांत व्यक्तियों में इसी प्रकार का विवाह होता है, यानी कि जो संपन्न परिवार हैं उनके अंतर्गत यही विवाह होता है। दूसरे प्रकार की जो प्रथा है उसके अनुसार कोई युवक किसी युवती को अपने घर ले जाता है, ठीक है, और दोनों एक दिन बहिष्कृत रहते हैं, यानी कि एक दिन के लिए उन्हें छोड़ दिया जाता है। लड़का लड़की को ले गया अपने घर और उसे एक दिन के लिए छोड़ दिया जाता है। बाद में दोनों का विवाह कर दिया जाता है, जो प्रायः उत्सव रहित होता है, यानी कि इसमें किसी प्रकार का कोई उत्सव नहीं होता है।
कभी-कभी प्रेमी अपनी प्रेमिका को भगा ले जाता है और कुछ दिन जंगल में रहने के बाद अपने गांव लौटता है और वे दोनों अपने विवाह की घोषणा कर देते हैं। किसी युवक को तब विवाह के योग्य समझा जाता है जब वह कई मानव सिर काट लेने में सफल हो जाता है। यानी कि ये लोग दोस्तों इंसान को भी मार देते हैं, ठीक है, क्योंकि अभी आपको बताया कि जब कोई व्यक्ति युवक मानव सिर काटने के सफल हो जाता है तो उस युवक को बहादुर माना जाता है, यानी कि योग्य माना जाता है कि वह विवाह योग्य हो गया। एक अन्य प्रथा के अनुसार विवाह योग्य जो युवक और युवती की सगाई के पश्चात युवक को युवती के माता-पिता के घर रहकर सामान्यतः एक वर्ष या कुछ महीने सश्रम काम करना पड़ता है और गृहस्थी वहन करने योग्य पाए जाने पर विवाह संपन्न होता है, ठीक है। नागाओं में विधवा विवाह भी प्रचलित है और यह अधिकतर परिवार के ही किसी व्यक्ति के साथ किया जाता है, यानी कि नागाओं में विधवा विवाह भी का प्रचलन है, ठीक है। अगर मनोरंजन की बात करें तो उन्मुक्त जीवन व्यतीत करते हैं। उन्मुक्त का मतलब दोस्तों स्वतंत्र होता है, ठीक है। तो ये लोग स्वतंत्र जीवन व्यतीत करते हैं, किसी प्रकार के दबाव में नहीं रहते। स्वतंत्र जीवन व्यतीत करने के कारण नागा संगीत और नृत्य के प्रेमी होते हैं, यानी गाना सुनने और डांस करने में वो प्रेमी होते हैं। लोक नृत्य और लोकगीत से ये मनोरंजन करते हैं, ठीक है। नागाओं के अगर स्वभाव की बात की जाए, यानी कि इनका बिहेवियर कैसा होता है, तो नागा एक युद्ध प्रिय जाति है, यानी कि युद्ध करने के लिए बहुत ही उत्साहित रहते हैं और नागाओं का संपूर्ण जीवन युद्धमय ही होता है। नागाओं में नरमुंड यानी सिर काटने की भी प्रथा बहुत पुरानी है, यानी ये लोग सिर भी काटते हैं, ठीक है। ये लोग किसी को मार डालने अथवा स्वयं मारे जाने से भयभीत नहीं होते, यानी ये निडर रहते हैं, या तो किसी को मार दो या खुद मर जाओ। इनके समाज में उस व्यक्ति को विशेष सम्मान दिया जाता है जो अपने शत्रु का सिर काट कर ले आता है, यानी कि जो व्यक्ति सिर काट कर लाता है वो इनके यहाँ बहुत फेमस होता है, यानी कि प्रसिद्ध होता है। ये लोग भूत प्रेत और जादू टोने में भी अटूट विश्वास रखते हैं। समृद्धि या कार्य की सिद्धि के लिए इनमें नर बलि और पशु बलि चढ़ाने की परंपरा भी चली आ रही है, यानी कि ये लोग अपने देवी देवताओं को खुश करने के लिए नर बलि यानी लोगों की बलि भी चढ़ाते हैं और पशुओं की बलि तो चढ़ाते ही चढ़ाते हैं। नागाओं में वह अंधविश्वास घर कर गया है कि जीवन शक्ति की कमी को जीवन तत्व के स्थानांतरण से पूरा किया जा सकता है, यानी कि कोई व्यक्ति अगर बीमार है यानी जीवन शक्ति की कमी है, तो अगर हम जीवन तत्व को स्थानांतरण कर दें यानी किसी की बलि दे दें अगर किसी जीवन की जीव की, तो वह ठीक हो सकता है।
इस अंधविश्वास के कारण ही नागाओं में नरमुंड पाने की प्रबल इच्छा पाई जाती है। ये विश्वास करते हैं कि मारे गए व्यक्ति की आत्मा को तभी शांति मिलती है जब शत्रु पक्ष में, यानी कि जो दुश्मन है, किसी दुश्मन किसी मनुष्य का सिर काट लिया जाए। इस प्रकार इसमें बदला लेने की क्रिया पीढ़ी दर पीढ़ी चलती रहती है। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आज के वीडियो में यहीं तक। आज हमने भारतीय जनजातियों के अंतर्गत आपसे नागा जनजाति के बारे में बात की, उनके निवास क्षेत्र, उनके खान पान, उनका रहन सहन, उनकी वेशभूषा, उनकी अर्थव्यवस्था, मनोरंजन, सामाजिक संगठन आदि के बारे में हमने आपसे विस्तृत चर्चा की। ठीक है दोस्तों, इस लेक्चर का जो Pdf होगा वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और पहले कमेंट में उसका लिंक मिल जाएगा, जहां से डाउनलोड करके आराम से आप पढ़ सकते हैं। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नई भारतीय जनजाति के साथ। तब तक के लिए नमस्कार। आप प्रसन्न रहिए, खुश रहिए, मुस्कुराते रहिए और लगातार सीखते रहिए, कभी अपने लिए तो कभी अपनों के लिए। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों।